ओम शांति। 1969 की मुरली की श्रृंखला में ये मुरली है चौबीस सात उन्नीस सौ उनहत्तर twenty fourth of July 1969 इस मुरली का शीर्षक है बिंदु रूप की प्रैक्टिस। बिंदु रूप की प्रैक्टिस। आज बाप दादा अपने बच्चों से कहते हैं, मीठे मीठे बच्चे, बाबा बच्चों से पूछ कहते हैं, मीठे मीठे बच्चे किसके सामने बैठे हो और क्या होकर बैठे हो? किसके सामने बैठे हो और क्या होकर बैठे हो? बाप तो तुम बच्चों को बिंदी रूप बनाने आए हैं, बिंदु स्वरूप बनाने आए हैं, क्योंकि शिव बाबा हमारा निराकारी है, बिंदी स्वरूप है, तो बाबा भी हम ही सभी बच्चों को बिंदु स्वरूप में बनाने आए हैं। मैं आत्मा बिंदु रूप हूँ। बिंदी कितनी छोटी होती है और बाप भी कितना छोटा है। इतनी छोटी सी बात भी तुम बच्चों की बुद्धि में नहीं आती है। बाबा ने कहा इतनी छोटी सी बात भी तुम बच्चों की बुद्धि में नहीं आती है कि बिंदी कितनी छोटी होती है और बाप भी कितना छोटा है। शिव बाबा निराकारी है, बिंदु स्वरूप है। तो बाबा कहते हैं बिंदी कितनी छोटी, बाप भी कितना, इतनी सी छोटी सी बात तुम बच्चों की बुद्धि में नहीं आती है। बाप तो बच्चों के सामने ही है, दूर नहीं। दूर हुई चीज़ को भूल जाते हो। जो चीज़ सामने ही रहती है उस चीज़ को भूलना, उस चीज़ को क्यों भूलना, ये तुम बच्चों को शोभा नहीं देता है। बाबा कहते हैं जो चीज़ दूर होती है उसको भूल भूल जाता है इंसान, लेकिन जो चीज़ पास में है उसको भूल जाते हो तो ये तुम बच्चों को शोभा नहीं देता। बच्चे, बाबा कहते हैं बच्चे अगर बिंदी को ही भूल जाएंगे तो बोलो किस आधार पे चलेंगे। बाबा बच्चों से कहते हैं अगर बिंदी को ही भूल जाएंगे तो किस आधार पे चलेंगे। आत्मा के ही तो आधार से शरीर भी चलता है। मैं आत्मा हूँ, आत्मा के आधार से ही शरीर चलता है। मैं आत्मा हूँ, ये नशा होना चाहिए कि मैं बिंदु बिंदु की ही संतान हूँ। बाबा इसमें बता रहे कैसे कैसे बिंदु की प्रैक्टिस करनी है, कैसे अपने आप को बिंदु स्वरूप मानना है। ये शरीर नहीं है, हम ये मैं आत्मा हूँ, भ्रकुटी के बीच चमकता हुआ सितारा हूँ, भ्रकुटी के बीच चमकता हुआ बिंदु स्वरूप हूँ। तो ये प्रैक्टिस करनी है। तो बाबा ने कहा नशा होना चाहिए, मैं आत्मा हूँ, मैं ये शरीर नहीं हूँ। संत बाबा कहते हैं ये नशा होना चाहिए, बिंदु, मैं बिंदु बिंदु की ही संतान हूँ। संतान कहने से ही स्नेह में आ जाते हैं। तो आज तुम बच्चों को बिंदु रूप में स्थित होने की प्रैक्टिस कराएं। मैं आत्मा हूँ, इसमें तो भूलने की ही आवश्यकता नहीं रहती है। जैसे मुझ बाप को भूलने की ज़रूरत पड़ती है, हाँ परिचय देने के लिए तो ज़रूर बोलना पड़ता है कि मेरा नाम, रूप, गुण, कर्तव्य क्या है और मैं फिर कब आता हूँ, किस तन में आता हूँ। तुम बच्चों को ही अपना परिचय देता हूँ। तो क्या बाप अपने परिचय को भूल जाते हैं? बच्चे उस स्थिति में एक सेकंड भी नहीं रह सकते।
बाबा ने कहा, जैसे मुझ बाप को बोलने की ज़रूरत पड़ती है हाँ परिचय देने के लिए ज़रूर बोलना पड़ता है। बाबा कहते हैं, मुझे अपना परिचय देना पड़ता है कि मेरा नाम क्या है, मेरा रूप क्या है, मेरे गुण क्या है, मेरे कर्तव्य क्या हैं। ये बाबा खुद बताते हैं बच्चों को, मैं कब आता हूँ, किसके तन में आता हूँ, तुम बच्चों को ही अपना परिचय देता हूँ। बाबा बच्चों को ही अपना परिचय देते हैं। तो क्या बाप अपने परिचय को भूल जाते हैं? बच्चे उस स्थिति में एक सेकंड भी नहीं रह सकते हैं। बाबा कहते हैं, जब मैं अपने परिचय को तो नहीं भूलता हूँ तो तुम बच्चे एक सेकंड भी इस स्थिति में बिंदु स्वरूप में नहीं रह सकते। आप मेरे बच्चे हो तो मेरे स्वरूप में नहीं रह सकते। तो क्या अपने नाम रूप देश को भूल जाते हैं? बाबा कहते हैं, अपने नाम रूप देश को तुम कैसे भूल जाते हो? ये पहली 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 बात है जो कि तुम सभी को बताता हूँ कि मैं आत्मा हूँ, ना कि शरीर। बाबा कहते हैं, पहली पहली बात है तो तुम सभी को बताते हो, वरना किसी को तो दुनिया में पता नहीं है कि मैं कौन हूँ। वो कहते हैं, अगर किसी से पूछो, वो कहेगा मैं बैंक मैनेजर हूँ, मैं आईएएस ऑफिसर हूँ, मैं डॉक्टर हूँ, मैं वकील हूँ। लेकिन कोई ये बताता है कि मैं आत्मा हूँ? कोई नहीं बताता है। तो ये बात हमें सबसे पहले किसने बताई? बाबा ने। और हम लोग भी, हमने जब बाबा से हमें बताया, बाबा ने हमें, तो हम भी, हमसे भी, हम भी किसी को क्या बताते हैं, मैं आत्मा हूँ। तो बाबा कहते हैं ये पहली पहली बात तुम बच्चे बताते हो, मैं आत्मा हूँ ना कि शरीर। जब आत्मा होकर बिठाते हो तभी उनका, उनको फिर शरीर भी भूलता है। अगर आत्मा होकर नहीं बिठाते तो क्या फिर देह सहित देह के सभी संबंध भूल जाते हैं? बाबा कहते हैं अगर तुम आत्मा होके बैठाते हो तभी तो उनका शरीर फिर भूलता है। अगर आत्मा होकर नहीं बैठाते तो फिर क्या देह सहित देह के सभी संबंध भूल जाते हैं? अगर देह सहित देह होकर बैठा लेंगे, देह होकर बैठा लेंगे तो क्या होगा, फिर देह के संबंधी याद आएंगे। और जब आत्मा होकर बैठा लेंगे तो किसकी याद आएगी? परमात्मा की, जो हमारा बाबा है, जो शिव बाबा है, निराकारी है। तो बाबा कहते हैं तो क्या अपने शरीर से न्यारा होकर जो न्यारा बाप है उनकी याद में नहीं बैठ सकते हो? बाबा कहते हैं तुम बच्चे अब शरीर से न्यारा होकर अपने बाबा की याद में नहीं बैठ सकते हो, अपने बाप की याद में नहीं बैठ सकते हो। अब सब बच्चे अपने को आत्मा समझकर बैठो। बाबा कहते हैं हर पल अब यही प्रैक्टिस सब बच्चों को करनी है, मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ, मैं इन आँखों द्वारा देखने वाली आत्मा हूँ, मैं इन कानों द्वारा सुनने वाली आत्मा हूँ, मैं इस मुख द्वारा बोलने वाली आत्मा हूँ, मैं इस हाथों द्वारा काम करने वाली आत्मा हूँ, मैं इन पैरों द्वारा चलने वाली आत्मा हूँ। अपने आप को जैसे जैसे जो जो कर्म करो, अपने आप को बीच बीच में बार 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 यही याद दिलाना है, मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ। ये तो पहला पार्ट है, इसी को ही प्रैक्टिस पे लाना है। और दिन में जितनी बार याद आए बस अपने आप को याद दिलाना है, मैं आत्मा हूँ।
तो अब आप अब सब बच्चे अपने को आत्मा समझ कर बैठो। सामने किसको देखें? आत्माओं के बाप को। बाबा कहते हैं, सामने किसको देखें? आत्माओं के बाप को। और हमारे आत्माओं का बाप कैसा है? परम आत्मा है, वो भी हमारी तरह बिंदु स्वरूप है, निराकार है। बाबा हमारा निराकार है तो हमें भी अपने आप को उस निराकार, अगर हमें उस निराकार से जुड़ना है, अगर हमें निराकार से जुड़ना है तो हमें भी तो निराकार होके बैठना होगा। तो जैसे हमारा बाबा है निराकार, वैसे ही हमें भी निराकार होकर बैठना है। तो इस स्थिति में रहने से व्यक्त से न्यारा होकर अव्यक्त स्थिति में रह सकेंगे। मैं आत्मा बिंदु रूप हूँ, क्या यह याद नहीं आता है? बिंदी रूप होकर बैठना नहीं आता है। ऐसा ही अभ्यास को बढ़ाते जाओगे तो एक सेकंड तो क्या कितने ही घंटे इस अवस्था में स्थित होकर इस अवस्था का रस ले सकते हो। बाबा ने कहा, ऐसे अभ्यास बढ़ाते जाओगे अगर तो एक सेकंड क्या, एक सेकंड क्या, जितनी देर चाहो, कितने भी घंटे चाहो इस स्थिति में बैठकर इस अवस्था का रस ले सकते हो। ये बहुत स्वीट स्वीट सिचुएशन है, ये बहुत स्वीट साइलेंस की अवस्था है, जब अपने आप को आत्मा समझो और जब बाबा से कनेक्शन हो जाए। क्योंकि जब अपने को आत्मा समझेंगे तभी तो हमारा बाबा याद आएगा। जब अपने आप को देह समझेंगे तो देह के संबंधी याद आ जाएंगे, अपने देह का पिता याद आ जाएगा, देह की माता याद आ जाएगी। और लेकिन जब अपने आप को निराकारी समझेंगे कि मैं भी, जैसे मेरा बाबा शिव बाबा निराकार है, वैसे भी मैं ही निराकार आत्मा हूँ, तो फिर अपना वो बाबा याद आएगा। तो बाबा कहते हैं उसमें घंटों आप उस अवस्था में रस ले सकते हो। ऐसी अवस्था में स्थित रहने से फिर बोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। इतनी स्वीट साइलेंस की अवस्था होती है, इसमें फिर बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अपने आप आप बैठो सामने अपनी भ्रकुटी में चमकता हुआ सितारा देखो, बार बार फील करो, बार बार प्रैक्टिस करो, यहाँ पे स्टार चमक रहा है, बार बार फील करो, यहाँ से लाइट निकल रही है। जितनी बार इस इस फीलिंग को बढ़ाते जाएंगे उतना ही बाबा ने कहा इस अवस्था में ना बोलने की आवश्यकता नहीं रहेगी। बिंदु होकर बैठना कोई जड़ अवस्था नहीं है। जैसे बीज में सारा पेड़ समाया हुआ है, वैसे ही मुझ आत्मा में बाप की याद समाई हुई है। जैसे बीज होता है ना, बीज, जब किसी चीज़ का बीज डाला जाता है तो उसमें पूरा वृक्ष उसी से निकल जाता है। तो बाबा ने कहा जैसे बीज होता है, बीज में सारा पेड़ समाया होता है, एक छोटा सा देखने में तो वो बीज लगता है, लेकिन उसको अगर मिट्टी में दबाओ डालो तो पूरा वृक्ष निकल जाता है उससे। वैसे ही मुझ आत्मा में बाप की याद समाई हुई है। ऐसे होकर बैठने से सब रसनाएं आएंगी, साथ ही ये भी नशा होगा हम किसके सामने बैठे हैं। बाबा ने कहा जब ऐसे होके बैठोगे तो सभी रसनाएं आएंगी और सामने ये ये नशा होगा कि हम किसके सामने बैठे हैं।
बाप हमको भी अपने साथ कहाँ ले जा रहे हैं? बाप तुम बच्चों को अकेला नहीं छोड़ता है। बाबा ने कहा, बाप हमको भी अपने साथ कहाँ ले जा रहे हैं? बाप तुम बच्चों को कभी अकेला नहीं छोड़ता है। जो बाप का और तुम बच्चों का घर है, वहाँ पर साथ ही लेकर जाएँगे। बाप का घर कहाँ है? परम धाम। तो बाबा कहते हैं, जो बाप का और तुम बच्चों का, हम आत्माओं का घर भी वही है। परम धाम में हमारा बाबा रहता है, बाबा के साथ हम आत्माएँ रहती हैं। धीरे धीरे नीचे उतर के अपना अपना पार्ट बजाती हैं। तो बाबा कहते हैं, जो आज जो बाप का घर है वही तुम बच्चों का घर है, वहाँ पर फिर साथ में बाबा लेकर जाएँगे हम बच्चों को। सब इकट्ठा चलने ही हैं। बाबा ने कहा, सब इकट्ठा चलते ही हैं। आत्मा समझकर फिर शरीर में आकर कर्म भी करना है। बाबा ने कहा, आत्मा समझकर, अब आत्मा अपने आप को समझो, फिर शरीर में रहकर कर्म भी करना है। परंतु कर्म करते हुए भी न्यारा और प्यारा होकर रहना है। कर्म करते हुए भी बार बार महसूस करना है, मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा ही इन हाथों द्वारा कर्म कर रही हूँ, मैं आत्मा ही इन आँखों द्वारा देख रही हूँ। बाप भी तुम बच्चों को देखते हैं, देखते हुए भी बाप न्यारा और प्यारा है ना। बाबा ने कहा, बाप भी तुम बच्चों को देखते हैं और देखते हुए भी बाप न्यारा और प्यारा है ना। अच्छा, ये थी बहुत ही प्यारी हमारे मीठे मीठे बाबा की मुरली, जो कि चौबीस सात उन्नीस सौ उनहत्तर की थी। इसमें बाबा बिंदु रूप की बहुत अच्छी प्रैक्टिस करा रहे हैं बच्चों को, बता रहे हैं कैसे कैसे बच्चे अपने आप को बिंदु स्वरूप में, जैसे बाबा है ना, बाबा कहते हैं मैं अपने स्वरूप को नहीं भूलता हूँ, मैं तुम्हें याद दिलाता हूँ मेरा गुण, कर्म, स्वरूप, देश, धर्म क्या है। वैसे ही तुम बच्चे कैसे भूल जाते हो, तुम भी अपने धर्म को याद रखो। मुझ आत्मा के गुण क्या है, मुझ आत्मा की शक्तियाँ क्या हैं, मेरा धर्म क्या है, मेरा देश कहाँ है, सब चीज़ याद रखना है आत्मा को अपनी। तो बार बार बिंदु स्वरूप की प्रैक्टिस करना है और इस देह से न्यारा होकर बाबा कहते हैं वो फिर जो जो आप एक सेकंड में एक ही से जितना जितना अभ्यास बाबा कहते हैं बढ़ाओगे तो एक सेकंड तो क्या कितने भी घंटे इस अवस्था में रसनाएँ ले सकते हो। वो रासना आएगी, वो एहसास होगा बाबा के प्यार का। जैसे ही आत्मिक स्थिति में आएंगे, जैसे जैसे बिंदु स्वरूप की प्रैक्टिस होती जाएगी, उतना ही उतना बाबा के प्यार का एहसास होता जाएगा बच्चों को। तो बाबा की मुरली आप सभी बच्चों को बाप दादा की तरफ से बहुत बहुत याद प्यार और नमस्ते। हमारे मीठे मीठे बाप दादा को याद प्यार और नमस्ते। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।